हेलो दोस्तों स्वागत आपका मेज चैनल के एक और नए इंट्रस्टिंग वीडियो गरता आप सब को पता है कि आज के टाइम में सारी चीज़े स्मार्ट होती जा रहे हैं तो यानि कि हमारी स्मार्ट वॉच्छ भी काफी आज के टाइम में स्मार्ट हो चुके हैं वह आपक यानि चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वीडियो देखते जरूर उपर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा यार कर लो यह भाई बाई समझ के बुर रहा है बुरा लगता है भाई आज ब्रीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी पीजी के यानि की बात चीज़ के तो गाईस बात कर लेते हैं हमारी इस सीरीज की सबसे पहली स्मार्ट वोच यानि की नौइस की तरफ से आने वाली इस देखने के लिए यानि कि आप इसमें पॉच फेज़ को चेंज कर सकते हैं इसके स्ट्रैप की बात कर ले तो इसके स्ट्रैप की क्वालिटी भी बहुत अच्छी आपको देखने को मिल जाएगा और लुग के मामले में शायद यह इस लिस्ट में जितनी वाच इसमें ब अच्छी दिस्प्लेज आपको अच्छी बहुत जादा अच्छा लोग देखने के लिए मिल जाएगा आपको क्लियर ली सारी चीज़ शोग हो जाएंगी आपको कस्टमाइज font size देखने के लिए मिल जाएगा जो भी काफी देखने में अच्छा लगता है font को अपने हिसाफ साइड़ेस्ट कर सकते हैं जो भी आपकी watches में नहीं आपको मिलता है इसके resolution की बात कर ले तो आपको इसमें 320 x 320 pixel आपको size देखने के लिए मिल जाएगा यह watch आपको देखने के मिल जाएगी IP68 training के साथ या आपको वाटर रोजिस्टेंजन स्वेट रूप दौनों यह देखने के मिल जाएगी आप इसे चाहे तो नॉर्मल चार्जर से भी चार्ज कर सकते हैं इसमें कोई दिकत नहीं आने वाली और इसके stand-by की बात करें जो भी कंपनी दाव करती है वह आपको इसमें 30 दिन का दावा करती है तो guys, इसके all over look की बात करें तो आपको काफी अच्छी look के साथ देखने की मिल जाएगा अगर आप इसे पहन के कहीं भार जाएगे तो लगएगा कि हाँ इस नबन देने एक अच्छी कंपनी के smart watch पहन ना की है तो guys, आप बात कर लेते हैं हमाई इस लिस्ट की दूसरे watch यानि की जो आती है Amazfit विप light guys, मैं आपको बता दूए आपको बहुत जादा ultra light और काफी time चलने वाली watch देखने के लिए मिल जाएगी guys, इसके weight की बात कर ले तो इसमें आपको केवल 32 gram weight देखने के लिए मिल जाएगा यानि कि आपको इससे wear करने में तो बिल्कुल दिक्कत नहीं आने वाली है आपको बहुत ही ज्यादा हलकी feel होगी अपने हाथ में ऐसा लगेगा कि सायद आपने हाथ में कुछ pen भी नहीं रखा है 32 gram तो पता भी नहीं पड़ता है आपको बैसे ही मैं बता दू इसके डिस्प्ले की तो इसमें आपको मिल जाएगी 1.28 इंचिस की LCD पैनल देखने के लिए मिल जाएगा जिसका पिक्सल साइज रेशो 320 इंटू 320 पिक्सल साइज देखने के लिए आपको मिल जाएगा काफी ब्राइट डिस्प्ले इसके आपको indoor outdoor में दोनों में दिक्कत इसके ब्राइट आपको इसके स्क्रीन में देखने मिल जाएगी गोरिला ग्रास की प्रोटेक्शन यानि आपको इसक्रेस तो दूर अगर आपको गलती से वाच गिर भी जाती है का मुचाई से स्क्रीन के बल पे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाले हो गाई इसकी 30 मि तो गाईस इसके में चार्जिंग टाइम में आपको बता तो यह डिड़ से दो घंटे या कभी धाई गंटे में भी चार्ज एपरोक्स हो जाती है वाच तो काफी अच्छा बैटरी पे आपको देखने के मिल जाएगा अगर बात कर इसकी और बैटरी के मामने तो आपको प पर इसके कुछ फीचर की वाज़े से हमने अपनी इस लिश्ट में आप इसको एड कर लिया सबसे चीक प्राइज में आपको एक लगशरी फील करा सकती है इस सबसे चीक प्राइज में करा सकती है आपको करीवन 3,000 ये 4,500,000 तो ये आपको करेवन 2,000 कुछ रुपीर में आप देखने के लिए अविलेबर हो जाएगी इसके बाकल ने build quality के और design की तो इसमें आपको square shape dial देखने के लिए मिल जायेगा और इसमें इसके build quality के बात के बात के लिए तो इसमें इनोंने metal और polycarbonate का use करा है और guys इसके display के बात के लिए तो इसमें आपको 1.4 इंची का IPS पैनल देखने के लिए मिल जायेगा इसमें आपको बहुत ज्यादा थिक bezels देखने के लिए मिल जाएगी और आपको realme की branding भी देखने के लिए मिल जाएगी जो कि एक watch पर अच्छी नहीं लगती खासका front के face पर बही तरफ से और guys इसके बात कलने all over एक पूरे performance की screen की तो मैं कहना चाहूँगा कि वो मेरे मुझ जादा अच्छा नहीं लगा इसके पात कलने battery की तो इसमें आपको 5 days की battery life देखने के लिए मिल जाएगी ये 2-5 minutes में full charge आपको हो जाएगी और इसमें आपको IP68 rating देखने के लिए मिल जाएगी और guys मैं आपको पता तो इसमें आपको side hand side पे single button देखने के लिए मिल जाएगा तो guys अब बात कर लेते हैं हमारी इस लिस्ट की चौथी watch की जो कि आपको देखने के मिल जाएगी noise की तरफ से color fit pro 2 इसमें आपको बहुत ज्यादा budget friendly smart watch देखने के मिल जाएगी इस budget में ये काफी ज्यादा features आपको आपको देखने के लिए और इसके overall look भी आपको बहुत ज जिसका IPS पैरल देखने के मिल जाएगा जो फी काफी जादा ब्राइट है सीरियस लिए उतार हो जादा ब्राइटेस का डिस्प्ले आपको outdoor और indoor में दिक्कत नहीं आएगी जिससे कि आप अपने call or notification को बहुत easily attend कर सकते हैं आपको उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली ह इसके watch faces के बात करूँ तो आप इसमें अपना मन पसंद इस जाए पॉल पेपल लगा सकते हैं कस्टमाइजेजन भी कर सकते हैं आप चितनी अदर creativity दिखाएगे हो तो नहीं जाता आपका watch faces अच्छे लगेंगे कैस मैं आपको बता दू इसमें swipe पर बार steps आपको देखने के लिए मिल जाएगे आप अपने mood के साफ से steps को भी change कर सकते हैं जिससे कि आप completely इस watch की look को change कर देंगे कैस मैं आपको बता दू कि चितनी भी मैंने आपको watches बता हैं वो iOS और Android डॉनों के साथ capable है या आपको कोई भी mobile में चलाने के साथ तिकत नहीं है यह सारी watches नहीं प्रूदूत के साथ connect होती है अब बात कर लेते हैं हमारे इस लिस्ट की last watch की जो कि आपको देखने करें मिल जाएगी अमेज़ फिंट वर्स लाइट कैस मैं आपको था तो यह एक और budget friendly smart watch आपको देखने मिल जाएगी जो की काफी अच्छे features के साथ आपको मिल जाएगी बात कर ले इसके build and design quality की तो यह आपको देखने के मिल जाएगी अपने circular design के साथ आपको देखने के मिल जाएगी 1.3 इंचिस की एक एमुलेट कलर डिस्प्लेय यानि की डिस्प्लेय के कलर ना आपको दिक्कत नहीं आने वाले चाहेगी दोर में हो या फिर आउट्डोर में तो बात कर ले इसमें आपको कोरिल लगास 3 की प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा अगर आपकी बहुत गिर भी जाती स्मार्ट वाच में तो एक अच्छा पैकीज हो सकता है यानि कि मैं तो कहूँगा एक बैटरी अच्छी डिस्प्लेय और अच्छी प्रोटेक्शन के साथ वाच मिल रहे हो और उसका डिजाइन भी अच्छा खासा आपको मिल रहा हो तो आप डेफिनेटिल इसे पर्चिस कर आप जिसे चाहिए उसे पर्चेस कर सकते चेक आउट भी कर सकते हैं बस गया आज कि इस वीडियो में इतना ही आए होप दोस्तों आपको यह वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी जो कि हमने बनाए थी टॉप 5 स्मार्ट वाच जोगी पांस अजार के एंटर में आपको दे अच्छuction 1 अच्छक में आपको दाए होगी आपको